तो एक्जाम्पल है लीकुड कॉलम का आपको कभी भी डाग्राम अगर ऐसा गिवन हो जिसमें यह ट्यूब गिवन हो और अलग-लग किसम के लीकुड गिवन हो जैसे क्वेश्चन में गिवन है इसमें कि मानलो आपके पास एक मर्करी लीकुड है और मर्करी का लेवल दोनो ट्यूब में exactly same है यह मर्करी का लेवल है तो मर्करी यहां तक है और वो दोनों ट्यूब में same level पे है आपने क्या किया left side पे spirit डाल दी spirit हलकी होती है spirit डाल दी और spirit कहां तक डाली 12.5 cm पे डाल दी तो जब आपने spirit डाली यहां से बाहर होगा तो ऐसे जाएगा liquid पर ऐसे ना जाए इसके लिए आपने यहां पर 10 cm तक पानी डाल दिया तो यहां से पानी डाल दिया 10 cm का यहां से spirit डाल दी ताकि मर्करी का लेवल चेंज नहीं हुआ गिवन है question में तो बैलन्स कर गया तो यह situation आपको question है given है आपको बताना है what is relative density of spirit आपको इस question में relative density mercury की तो given है आपको spirit की निकालनी है spirit की relative density क्या होगी density of spirit divided by density of water यही क्या चीज है relative density इसकी ratio निकालनी है तो एक तरीके से density of spirit निकालके density of water से डिवाइड दरके answer आजाएगा तो basically तो density of spirit निकालनी है कभी भी इस type का अगर question आजाएगा त्यूब इसमें गिवन हो लिकुवर्ट इकुलिबर में गिवन हो इसमें इकुलिबर में गिवन होता है कोई लिकुवर्ट इसमें भूवनी कर रहा तो एक ही रूल लगता है left side का pressure difference is balanced by right side का pressure difference simple, बताओ left side पे pressure का difference क्या होगा, मालो H level है mercury का, तो इस mercury का pressure difference यहाँ पर क्या होगा pressure head क्या होगा liquid column होजी, तो H into density of mercury into G और spirit का क्या होगा 12.5 into density of spirit into G तो left side पे total pressure pressure difference कितना create होगया, spirit का H rog mercury का H rog और यह किस ने balance किया right side के liquid ने balance कर लिया तभी liquid left and right move नहीं कर रहा तो right side पे क्या लगेगा H rog इस mercury का और 10 cm पानी है तो 10 into density of water into G क्या step समझ में आ रहा है जिस liquid की बात हो रही है density उसी liquid की पुट की जा रही है mercury की बात हो रही है mercury की density, spirit की बात हो रही है spirit की density, water की बात हो रही है water की density, तो H rog left side का H rog right side का equate कर दो equate करेंगे तो पूरी की पूरी term इससे क्या हो गई? cancel, G से G क्या हो गया? Cancel आपके बास यह term रच गई इसमें आपको क्या निकालना है? density of spirit divided by density of water इसी ratio ले लो, ratio लेके जो answer आएगा वही क्या है आपके relative density तो आपने calculation में क्या करना है वो तो आपको अपने पता लग जाएगा main चीज है कि क्या कर देना है इसमें लेफ्ट और राइट के pressure difference को देखती क्या कर देना है? equate, answer आजाएगा क्या step समझ में आ रहे यहां तक? clear रहे यहां तक? इसी का एक और B part है आगे extend कर दिया उसने का कि suppose करो कि in the above question 15 cm of spirit पहले किते cm spirit थी 12.5 cm थी 15 cm spirit क्या होगी? 27.5 हो गई 12.5 तो पहले ही थी 15 और डाल दी 27.5 कर दी spirit और डाल दी और इधर से and यहां पर correction है 5 cm of water और डाल दिया 5 cm water डाल दिया right side पहले water कितना था 10? 10 में 5 add हो गया 15 ठीक हो गया, इधर से spirit और डाल दी, इधर से पानी और डाल दिया, mercury का लेवल बिगड़ गया mercury के लेवल में mercury H1, H2 हाइट पहले ठीक हो गया आपको निकालना है यह हाइट का डिफरेंस किया है यानि की H2 minus H1 के question है स्वज में आ रहा है यह question है क्या तो इस question के अंदर इस question के अंदर आपको आता है कुछ भी नहीं pressure difference ही क्वेट करना क्योंकि liquid अभी भी rest पे है तो अब left का pressure difference is equal to right का pressure difference ठीक है, तो left की तरफ pressure difference क्या हैगा? 27.5 into density of spirit into G और यहाँ पर क्या हैगा? H1 into density of mercury into G राइट पे क्या हैगा? H2 into density of mercury into G और उसके ऊपर क्या हैगा? 15 into density of water into G clear है यहाँ तक? तो pressure difference left or right का equate कर दिया equate करके values put करते है density of spirit given है मुझे कैसे पता? क्योंकि ऊपर वाले question में मैंने relative density spirit की निकाल ली थी यह पाट में relative density spirit की 0.8 थी तो density of spirit क्या होगी? spirit की density होगी 0.8 into density of water water की density CGS में 1 है तो density of spirit क्या है 0.8 तो यहाँ से density of spirit उपर से पता है density of mercury question में 13.6 gram per centimeter की उप अलड़ी given है density of mercury मुझे given है density of water CGS में 1 given है solve करके क्या जाएगा आपने H2 minus H1 की value आजाएगा method समझ में आ रहा है कि left और right का pressure difference को आपने उठा के क्या कर देने? equal करते रहे कर देने